नमस्कार, मैं प्रिया धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। देश में कोरोना की रफ्तार अब कम होती दिखाई दे रही है। आज फिर कोरोना संक्रमण के तीन लाख से कम मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि देश में आज कोरोना के दो लाख छियासी हजार तीन सौ चौरासी नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान पांच सौ तिहत्तर लोगों की जान चली गई है। इसके साथ ही तीन लाख छह हजार तीन सौ संतावन मरीज ठीक भी हुए हैं। देश में एक्टिव मरीजों की संख्या अब बाईस लाख दो हजार चार सौ बहत्तर पर पहुंच गई है। कोरोना महामारी के खिलाफ जंग में संजीवनी साबित हो चुके कोविशील्ड और कोवैक्सीन को लेकर अच्छी खबर सामने आई है। Drug controller general of India यानी कि डीसीजीआई ने गुरुवार को कोविशील्ड और कोवैक्सीन को बाजार में उतारने की सशर्त मंजूरी दे दी है, लेकिन वैक्सीन लगाने के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय की गाइडलाइन का पालन करना अनिवार्य होगा। उधर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने कहा कि सरकार का निःशुल्क टीकाकरण अभियान जारी रहेगा। यूपी विधानसभा चुनाव के लिए समाजवादी पार्टी ने गुरुवार को एक और सूची जारी कर दी है। छप्पन प्रत्याशियों वाली नई सूची में जहां सपा के कई कद्दावर नेताओं के नाम है, वहीं दूसरे दलों के से आए नेताओं को भी बड़ी संख्या में टिकट दिए गए हैं। लालजी वर्मा, राम अचल राजभर, दारा सिंह चौहान, रमाकांत यादव आदि को उनकी परंपरागत सीटों से उतारा गया है। सपा के पिछली बार जीते विधायकों को दोबारा टिकट देती हुई दिखाई दी है। अब तक सरकार के स्वामित्व में रही एयरलाइन कंपनी एयर India के अधिग्रहण की प्रक्रिया पूरी हो गई है। एयर India की कमान अब आधिकारिक तौर पर टाटा समूह के हाथों में आ गई है। इस अधिग्रहण प्रक्रिया के बाद अब टाटा समूह एयरलाइन के ऑन टाइम परफॉर्मेंस में सुधार पर ध्यान केंद्रित रहेगा। सूत्रों ने न्यूज एजेंसी एएनआई को बताया है कि एयर India के औपचारिक हैंडओवर के बाद टाटा बड़े बदलाव करेगी। यूक्रेन संकट पर अमेरिका अब अकेला पड़ गया है। अमेरिका को चीन का साथ मिलने की उम्मीद भी अब खत्म हो गई है। चीन अब रूस के साथ खड़ा हो गया है। रूस का समर्थन करने वाले चीनी विदेश मंत्रालय ने कहा है कि देश की उचित सुरक्षा चिंताओं को गंभीरता से लिया जाना चाहिए और समस्याओं का हल निकालना जाना चाहिए। राहुल गांधी के पंजाब के दौरे में भी कांग्रेस बटी हुई नजर आई है। कांग्रेस के ही पांच सांसदों ने राहुल के दौरे का बॉयकॉट किया है। इनमें मनीष तिवारी, रवनीत बिट्टू, जसबीर डिम्पा, मोहम्मद सिद्दीकी और परनीत कौर शामिल है। परनीत कौर सूबे के पूर्व सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह की पत्नी है। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कांग्रेस छोड़कर पंजाब लोक कांग्रेस के नाम से नई पार्टी का गठन किया है और भाजपा के साथ गठबंधन में चुनाव लड़ रहे हैं। बॉलीवुड अभिनेत्री जूही चावला को 5G मुकदमा के मामले में राहत मिल गई है। दिल्ली हाईकोर्ट ने गुरुवार को एक्ट्रेस जूही चावला पर जुर्माना 20 लाख रुपए से घटाकर 2 लाख रुपए का कर दिया है। जूही चावला के साथ साथ दो अन्य वादियों पर भी पिछले साल एकल पीठ द्वारा 5G मुकदमे में लगाए गए खर्चे को 20 लाख रुपए से घटाकर 2 लाख रुपए कर दिया गया है। दिल्ली हाईकोर्ट के बेंच ने इसमें 5G वायरलेस नेटवर्क स्थापित करने के खिलाफ दायर मुकदमे को खारिज करने के दौरान एकल न्यायाधीश द्वारा की गई टिप्पणियों को भी खारिज कर दिया है। दिल्ली वासियों को वीकेंड कर्फ्यू से राहत मिल गई है। कोविड के मौजूदा हालात और पाबंदियों की समीक्षा के लिए गुरुवार को दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की बैठक हुई, जिसमें राजधानी में कोरोना के घटते मामलों के बाद वीकेंड कर्फ्यू को खत्म करने का फैसला लिया गया। इसके साथ ही पचास प्रतिशत की क्षमता के साथ रेस्टोरेंट, बार और सिनेमा हॉल भी खोले जाएंगे। हालांकि राजधानी में नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा।
रोश India ने गुरुवार को कोविड 19 at home testing kit launch किया है। कंपनी ने बयान में कहा है कि ओवर द काउंटर टेस्ट का मकसद कोरोना के लक्षण वाले व्यक्तियों में सार्स सीओवी टू संक्रमण का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाना है। इसे आईसीएमआर यानी कि भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद से मंजूरी मिल गई है। पश्चिम बंगाल की मशहूर गायिका संध्या मुखर्जी की अचानक तबीयत खराब होने के चलते उन्हें कोलकाता के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया है। नब्बे वर्षीय संध्या मुखर्जी को पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा गुरुवार दोपहर अस्पताल में भर्ती करवाया गया। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रशासन को निर्देश दिया है कि उन्हें ग्रीन कॉरिडोर के माध्यम से सरकारी एसएसकेएम अस्पताल पहुँचाया जाए। राहुल ने ट्विटर सीईओ को पत्र लिखकर शिकायत की है कि कंपनी ने सरकार के दबाव में उनके फॉलोअर्स कम किए हैं। आरोप पर ट्विटर ने कहा है कि कंपनी मानती है कि फॉलोअर्स की संख्या खाते के साथ नजर आए, लेकिन फॉलो करने वाले वास्तविक हो। भारतीय मीडिया में बताया जा रहा है कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने 27 दिसंबर को ट्विटर के सीईओ पराग अग्रवाल को पत्र लिखा था। इसमें उन्होंने आरोप लगाया कि ट्विटर उनके नए फॉलोअर्स को जोड़ने की क्षमता को सीमित कर रहा है। राहुल का आरोप है कि ऐसे मोदी सरकार के दबाव में किया जा रहा है। मथुरा में एक चुनावी कार्यक्रम को संबोधित करते हुए अमित शाह ने कहा कि यही वह क्षेत्र है जिसने कान्हा को भगवान कृष्ण बना दिया। उन्होंने कहा कि भगवान कृष्ण ने असुरों का यही नाश किया था। उन्होंने कहा कि 2014, 17 और 19 में जब भी डिब्बे खुले तो कमल ही निकला। भाजपा की यह सरकार किसी एक जाति की नहीं बल्कि संपूर्ण समाज की है। उन्होंने कहा कि कान्हा को श्री कृष्ण बनाने वाला क्षेत्र मथुरा ही है। अमित शाह ने कहा कि आप ही बताइए कि राजनीति में जातिवाद होना चाहिए क्या। उन्होंने कहा कि लंबे समय तक यहां पर जातिवाद, परिवारवाद, तुष्टिकरण का राज रहा। पांच साल के बाद भी अखिलेश यादव ने यहां नोटों का भंडार मिलता है। केंद्र सरकार जल्द ही कोरोना की तीसरी खुराक यानी बूस्टर डोज पर अपनी पॉलिसी पर फिर से विचार कर सकती है। दरअसल वैज्ञानिक विशेषज्ञों को तीसरी खुराक को लेकर संदेह है। टाइम्स ऑफ India ने आधिकारिक सूत्रों के हवाले से बताया है कि एक्सपर्ट्स का मानना है कि तीसरी खुराक कुछ विशेष आयु वर्ग के लोगों को सुरक्षा प्रदान करने में विफल रह सकती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने वाले हैं। वर्चुअल सम्मेलन में कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और किर्गिज गणराज्य के राष्ट्रपति हिस्सा लेंगे। उम्मीद है कि सम्मेलन में भारत और मध्य एशियाई देशों के संबंधों को और गहरा बनाने पर चर्चा होगी। सम्मेलन में इस प्रांत के मौजूदा हालात पर भी बातचीत हो सकती है। देश में दंगे भड़काने और आईएसआई से लिंक का जिस संगठन पर आरोप है उसके मंच से हामिद अंसारी ने केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि हाल ही के वर्षों में नागरिक राष्ट्रवाद को सांस्कृतिक राष्ट्रवाद से बदलने की कोशिश हो रही है। पूर्व उपराष्ट्रपति ने कहा कि धार्मिक बहुमत को राजनीतिक अधिकार के रूप में पेश करके मजहब के आधार पर असहिष्णुता को हवा दी जा रही है। हामिद अंसारी ने गणतंत्र दिवस के मौके पर वॉशिंगटन में आयोजित वर्चुअल इवेंट में ये बातें कही। उनके साथ इस कार्यक्रम में एक और अमेरिकी सीनेटर और निचले सदन यानी कि यूएस कांग्रेस के भी तीन सांसद मौजूद थे।
एक तरफ जहां भारत में कोरोना की तीसरी लहर से कम होने के संकेत दिखाई दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ देश में टीकाकरण अभियान जारी है। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत अब तक एक करोड़ टीके की खुराक दी जा चुकी है। आपको बता दें कि देश में अब एक्टिव केस 22 लाख के करीब है। ठंड की मार से अभी राहत मिली नजर नहीं आ रही है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर पश्चिम भारत के कुछ इलाकों में अगले एक दो दिन तक शीतलहरी की आशंका है। इसके बाद पश्चिमी विक्षोभ के कारण पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में बर्फबारी और बारिश हो सकती है। एक पश्चिमी विक्षोभ चक्रवातीय सर्कुलेशन के रूप में उत्तर पश्चिम उत्तर प्रदेश पर बना हुआ है। कांग्रेस नेता जगदीश शर्मा ने दिल्ली उच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका दायर कर कोविड 19 की तीसरी लहर का हवाला देते हुए पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव स्थगित करने की मांग की है। राहुल प्रियंका सेना बनाने वाले शर्मा ने याचिकाओं में अदालत से चुनाव स्थगित करने के निर्देश जारी करने का आग्रह किया है। उन्होंने कहा कि देश में ओमिक्रॉन वेरिएंट तेजी से फैल रहा है। कोरोना वायरस वैश्विक महामारी को दुनिया से पूरी तरह नष्ट नहीं किया जा सकता, बल्कि समय के साथ ही अब ज्यादातर लोगों के शरीर की प्रतिरक्षा मजबूत हो जाएगी तो ये संक्रमण खुद ब खुद कमजोर रूप में एक महामारी रह जाएगा। ये कहना है भारतवंशी और हार्वर्ड विश्वविद्यालय के प्रख्यात प्रतिरक्षा विज्ञानी डॉक्टर शिव पिल्लई का। मुंबई और दिल्ली में कोरोना संक्रमण के मामलों में भले ही कमी आई हो, लेकिन कुछ राज्य ऐसे हैं जहां महामारी की नई लहर चिंता पैदा कर रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने गुरुवार को बताया है कि देश में कोरोना के कुल बाईस लाख दो हजार चार सौ बहत्तर सक्रिय मामले हैं। पिछले एक हफ्ते के दौरान पॉजिटिविटी दर सत्रह दशमलव सात पांच फीसदी रह गई है। मौजूदा वक्त में ग्यारह राज्यों में पचास हजार से अधिक सक्रिय मामले हैं। वहीं महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल में तीन लाख से अधिक सक्रिय मामले हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने गुरुवार को भारत और फ्रांस के बीच मजबूत रणनीतिक साझेदारी की पुष्टि की और कहा कि यह राजनयिक संबंध लगातार परिपक्व हो गया है और अब इसे अगले स्तर तक ले जाने का एक उपयुक्त समय है। साथ ही उन्होंने कहा कि मैं अगले महीने फ्रांस द्वारा आयोजित यूरोपीय संघ के मंत्री स्तरीय मंच के आमंत्रण का स्वागत करता हूं और इसमें भाग लेना सम्मान की बात होगी। चीन की आर्मी ने भारतीय किशोर मिराम टेरॉन को वापस भारत को सौंप दिया है। इसकी जानकारी केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने खुद ट्वीट करके दी है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि पीएलए ने गुरुवार सुबह भारतीय किशोर मिराम टेरॉन को अरुणाचल प्रदेश के वाछा डमई में सेना को सौंप दिया है। वहीं अरुणाचल प्रदेश के सांसद तापिर गांव ने भी ट्वीट कर भारतीय सेना और भारत सरकार की इसके लिए प्रशंसा की है। उन्होंने अपने ट्विटर पर कहा है कि भारतीय सेना ने सरकार ने तुरंत इस पर एक्शन लिया है, जिसकी वजह से यह संभव हो सका है। तीन नए फ्लोटिंग बॉर्डर आउटपोस्ट जहाजों के बेड़ों को भारत की सीमा सुरक्षा बल में शामिल किया गया है। बीएसएफ के अधिकारी ने बताया है कि कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड सीएसएल ने बीएसएफ के लिए नौ फ्लोटिंग बॉर्डर आउटपोस्ट में से तीन जहाज को उन्हें समर्पित कर दिया है। उन्होंने बताया कि जहाजों के नए बेड़े के शामिल होने से देश की समुद्री सीमाओं की रक्षा मजबूत होगी। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और सांसद राहुल गांधी द्वारा पिछले महीने ट्विटर के सीईओ पराग अग्रवाल को लिखे गए पत्र का ट्विटर ने जवाब दे दिया है। राहुल गांधी के फॉलोअर्स की संख्या घटने पर ट्विटर ने कहा कि हम भी चाहते हैं कि फॉलोअर्स की संख्या अकाउंट के साथ दिखे, लेकिन हम ये भी मानते हैं कि फॉलोअर्स वास्तविक है। ट्विटर के पास हेरफेर और स्पैम के लिए कोई जगह नहीं है। हम मशीन लर्निंग टूल्स के जरिए हर सप्ताह बड़े पैमाने पर बॉट फॉलोअर्स और स्पैम की छंटनी करते हैं। ऐसे में फॉलोअर्स की संख्या में कमी हो सकती है।
आईएएस अधिकारियों की केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर केंद्र के प्रस्ताव के विरोध में अब तक ओडिशा, बंगाल, केरल, तमिलनाडु और झारखंड समेत कई नौ गैर भाजपा शासित खुलकर सामने आ गए हैं। इन राज्यों में केंद्र के प्रस्ताव को देश के संघीय ढांचे के खिलाफ बताया है। यह जानकारी अधिकारियों ने बुधवार को दी। भारत से ब्रिटेन जाने वालों के लिए राहत की खबर है। दरअसल ग्यारह फरवरी की सुबह चार बजे से कोरोना वैक्सीन की पर्याप्त खुराक ले चुके भारतीय यात्रियों को इंग्लैंड पहुँचने के बाद किसी तरह के कोरोना टेस्ट से नहीं गुजरना होगा। उन्हें केवल पैसेंजर लोकेटर फॉर्म की जरूरत होगी। इसमें केवल वैक्सीनेशन संबंधित जानकारी, ट्रैवल हिस्ट्री और कॉन्टैक्ट डिटेल्स देने होंगे। इसे यात्रा से एक दिन पहले भरना होगा। रेलवे में विभिन्न वर्गों की भर्ती प्रक्रिया पर उठे सवाल का हल करने के लिए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव खुद मैदान में उतर गए हैं। उन्होंने कहा है कि छात्रों के संशय वाले मसलों का हल संवेदनशीलता के साथ किया जाएगा। शिकायतों के समाधान के लिए रेलवे ने विशेषज्ञ कमेटी का गठन किया है। कमेटी हर हाल में अपनी रिपोर्ट चार मार्च तक दे देगी। वहीं रिपोर्ट आने तक नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी और रेलवे वन की परीक्षाएँ स्थगित कर दी गई हैं। पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने सत्ताईस उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट जारी कर दी है। भाजपा ने बाटला से फतेह सिंह बाजवा और फगवाड़ा से विजय संपाला को मैदान में उतारा है। बता दें कि पंजाब में इस बार भाजपा का कैप्टन अमरिंदर सिंह की पार्टी, लोक कांग्रेस पार्टी और सुखदेव सिंह ढिंडसा की पार्टी संयुक्त अकाली दल ढिंडसा के साथ संयुक्त गठबंधन है। देश के पाँच राज्यों में जारी विधानसभा चुनाव के जोर के बीच कांग्रेस को लगातार कई झटके लग रहे हैं। उससे बड़ा झटका पूर्व केंद्रीय मंत्री आरपीएन सिंह ने दिया था, जो पार्टी के स्टार प्रचारक हुए थे और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी में वो शामिल हो गए थे। झटकों के बीच अब बजट सत्र शुरू होने से पहले कांग्रेस ने कल शुक्रवार को संसदीय रणनीति समूह की अहम बैठक बुलाई है। सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को भारतीय जनता पार्टी के महाराष्ट्र के विधायक और केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के बेटे नितेश राणे को निचली अदालत के सामने आत्मसमर्पण करने और उनके खिलाफ दर्ज मामलों का निपटारा करने के प्रयास में नियमित जमानत मांगने का निर्देश दिया है। उन्होंने पिछले महीने सिंधु दुर्ग जिले में गिरफ्तार किया गया था और उन्हें गिरफ्तारी के दस दिन की राहत भी दी गई थी। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है नुन्नू कुमार, सुमन कुमार मेहता, अनवर हुसैन, कुश कुमार, प्रीतम कुमार, सरोज कुमार सोनी, मुकेश कुमार, रोशन कुमार, रोहित कुमार, दीपक कुमार, आदर्श कुमार, मुकेश कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोरोना के मौजूदा हालात को देखते हुए क्या आपने वैक्सीनेशन का दोनों डोज ले लिया है या नहीं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।